हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजस्थान पटवारी भर्ती से कुछ इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में, और यह इम्पोर्टेंट अपडेट आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि इस इम्पोर्टेंट अपडेट में आपको तीन चीज़ के बारे में अपडेट मिलेगा जो राजस्थान सरकार की तरफ से जारी किया गया है और हरिप्रसाद शर्मा की तरफ से जो चेयरमैन हैं उनके तरफ से इस चीज़ को लेकर बड़ा बयान भी आया है। तो यहाँ पर दोस्तों तीन चीज़ क्या-क्या रहने वाली है मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पर डब्ल्यू पटवारी के अंदर ई डब्ल्यू एस को कितना परसेंट कोटा मिलेगा इसके बारे में बात करने वाले हैं, और साथ ही दोस्तों अप्रैल में आपकी जो है पटवारी की फॉर्म है वो रीओपन होने वाली है, कितने पदों के लिए रीओपन होने वाली है और कितने कैंडिडेट इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं और किस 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 कैटेगरी के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, इसके बारे में भी हम आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देंगे। और साथ ही जो चेयरमैन है हरिप्रसाद शर्मा, उनके तरफ से एग्ज़ाम डेट को लेकर एक बड़ा अपडेट आया है जो आज की इस वीडियो में आपको संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है, क्योंकि पटवारी के लेकर कैंडिडेट काफ़ी ज़्यादा जो है इसके इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि जो पटवारी की एग्ज़ाम निर्धारित हुई थी वो जनवरी में हुई थी, पर यहाँ किसी कारणों की वजह से पटवारी की एग्ज़ाम को स्थगित किया। और स्थगित करने का मेन मोटिव यही था कि जो बजट पेश करना था उसके अंदर पटवारी की फॉर्म को रीओपन करना था राजस्थान सरकार को। अगर पटवारी की एग्ज़ाम हो जाती तो वो फॉर्म रीओपन नहीं होता और इसको लेकर कैंडिडेट जो है जगह जगह पर मोर्चा या कह लीजिए आंदोलन करते अपनी भर्ती को दोबारा से जो है फॉर्म रीओपन करने के लिए, या सरकार को इसको लेकर फिर से नई वैकेंसी लानी पड़ती। तो इन सभी को लेकर इसी वजह से पटवारी की जो भर्ती है उसे पोस्टपोन किया गया। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि इसकी एग्ज़ाम डेट ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को कितनी छूट मिलेगी और कितनी उनकी कोटा है, और साथ ही दोस्तों जो एग्ज़ाम है वो कब होने वाली है इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन आज के इस वीडियो में मिलने बताने वाले हैं। और राजस्थान के न्यूज़पेपर में इसके बारे में पूरी जो है जो है पूरी इन्फॉर्मेशन प्रकाशित की गई है और उस प्रकाशित कराते हुए इन तीनों चीज़ों को इस पर ध्यान से बताया गया है कि आखिर इन तीनों वजह से और इसकी वजह क्या थी, इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन दी हुई है। तो आपको आज के इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा। अगर स्किप करिएगा तो आप नहीं जान पाइएगा कि वो अपडेट क्या निकल कर आ रही है जो आप सभी के लिए खास है, पटवारी एग्जाम डेट को लेकर, पटवारी भर्ती को लेकर और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को लेकर। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले कहना चाहते हैं दोस्तों, अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब भी किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप, जिस ग्रुप पर शेयर करना है जरूर शेयर करिएगा। और साथ ही दोस्तों डिस्क्रिप्शन के डब्बे में आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हैं और साथ ही दोस्तों आप हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। फॉलो करने का ये फ़ायदा है कि आपके टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन के माध्यम से सब अपडेट आपको वहाँ से मिलते रहेगी। तो चलिए बिना समय गंवाए हुए अब आपको वो तीनों अपडेट के बारे में बताते हैं और जो आप सभी को जानना बहुत ही ज़रूरी है। पहला तो आप ये जान लीजिए कि इसके अंदर कितने पद बढ़ेंगे और कितने जो है कैंडिडेट इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं। पहले ये अपडेट जान लीजिए। तो चलिए सबसे पहले वो न्यूज़पेपर की कटिंग जो आज सुबह की राजस्थान की न्यूज़पेपर में इसे जारी किया गया है। अगर आपने न्यूज़पेपर पढ़ा होगा तो आपको भी इस चीज़ के बारे में पता होगा, अगर नहीं पढ़े हैं तो आप देख लीजिए, इस वीडियो के अंदर आपको संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि इसको लेकर जो है शिक्षा मंत्री और चेयरमैन के बीच जो है बैठक हुई है और बैठक के कारण यहाँ पर जो है इन भर्तियों को लेकर जो है जो है आवेदन की प्रक्रिया जल्द ही जारी करवाने को लेकर यहाँ बात हुई है। यहाँ पर देख सकते हैं कि आज जारी हो सकता है नोटिफिकेशन। यहाँ पर देख सकते हैं कि रीट, पटवारी, एसआई जैसी बड़ी भर्तियों की परीक्षा को सबसे ज़्यादा जानते हो जो है फ़ायदेमंद ईडब्ल्यूएस कैटेगरी युवाओं को छूट का फैसले के यहाँ पर मामले समझेंगे। यहाँ पर दोस्तों ईडब्ल्यूएस को आयु सीमा में छूट और पाँच लाख जो है बेरोजगार अब कर सकते हैं आवेदन। हर भर्ती में पदों की बढ़ोतरी होगी। यहाँ पर देख सकते हैं कि शिक्षा मंत्री और जो है जो चयन बोर्ड के चेयरमैन है हरिप्रसाद शर्मा, इनके बीच बैठक हुई है और यहाँ पर बैठक ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को लेकर भी हुई है और साथ ही इसके अंदर कितने पद बढ़ाने वाले हैं इसको लेकर बैठक हुई है और साथ ही दोस्तों इनका एग्जाम डेट को लेकर क्या बयान है और कब से फॉर्म रीओपन किए जाएंगे इसके बारे में पूरी संपूर्ण आज इस मीटिंग में बैठक हुई है और बैठक में क्या क्या कहा गया है हम आपको संपूर्ण जानकारी दे देते हैं। तो पहला दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस चीज़ को लेकर यहाँ पर पटवारी में दोस्तों 440 जो है पद बढ़ाए जाएंगे पटवारी भर्ती को लेकर और इस पर से दो से तीन लाख कैंडिडेट जो है अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों मान सकते हैं दो से तीन लाख कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अब एक चीज़ आपको इस चीज़ को मानना पड़ेगा कि अगर अप्रैल के स्टार्टिंग होती है इसकी रीओपन, यानी कि दोस्तों अप्रैल में अगर फॉर्म रीओपन होती है, रीओपन होने के मान लीजिए आज के डेट में स्टार्ट होती है, जैसा कि इस न्यूज़पेपर के माध्यम से बताया जा रहा है कि नोटिफिकेशन जारी होगा, मान लीजिए देर शाम तक भी इसके बारे में नोटिफिकेशन जारी होता है तो लगभग नोटिफिकेशन के माध्यम से फॉर्म फिलअप करने की जो प्रक्रिया रहेगी वो पूरे एक मंथ चलेगी, यानी कि अप्रैल चलेगी, यहाँ पर अप्रैल से स्टार्ट होगी तो अप्रैल चलेगी, मई चलेगी, यहाँ पर मई तक चलेगी। मई के प्रक्रिया के बाद किसी भी फॉर्म को जो है भरने के बाद लगभग तीन महीने के बाद जो है उसकी एग्ज़ाम कराई जाती है। अगर दोस्तों अप्रैल के अंदर ही अगर यहाँ पर जो है फॉर्म को रीओपन की जाती है, यहाँ पर जनरली फॉर्म आती है उसकी रीओपन की जाती है, तो उसके तीन महीना बाद इसकी जो है परीक्षा आयोजित कराई जाती है, क्योंकि हर एक चीज़ उन्हें बनाना पड़ता है, सेंटर बनाना पड़ता है, एडमिट कार्ड बनाना पड़ता है, रोल नंबर बनाना पड़ता है, हर चीज़ को लेकर यहाँ पर विभाग को बनाना पड़ता है, छोटी से छोटी बारीकियों को यहाँ पर देखना पड़ता है।
तो इसको लेकर यहाँ पर जो है आपकी प्रक्रिया की जाएगी। अगर अप्रैल के महीना में अगर स्टार्ट होती है फॉर्म तो यहाँ पर आपकी अगस्त या सितंबर में यहाँ पर जो है आपकी परीक्षा हो सकती है। अगर आपकी डेट अप्रैल के बाद मई में की जाती है तो यहाँ पर जो आपकी प्रक्रिया और भी आगे हो सकती है। तो यहाँ पर दोस्तों जल्द ही जैसे कि जो है राजस्थान सरकार इसको लेकर जल्द ही मीटिंग करे और जल्द ही इसकी फॉर्म की जो है डेट है वो निकाले कि जो ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट है इसके अंदर अप्लाई कर सके, तभी जो दोस्तों आप सभी की जो है पटवारी की एग्ज़ाम डेट जल्द ही रिलीज़ की जाएगी। वरना दोस्तों यहाँ पर जो अभी तक जो मीडिया रिपोर्ट के हिसाब से जो अपडेट आ रही है कि अभी एक से डेढ़ महीना लगने वाला है इस फॉर्म को रीओपन होने पर। पर दोस्तों यहाँ पर काफ़ी सारी भर्तियों के फॉर्म को रीओपन होना है, पर अभी तक इसके बारे में सिर्फ मीटिंग की गई है, ना कि अभी तक काफ़ी सारी भर्तियों जैसे रीट हो गया, पटवारी हो गया, एसआई हो गया, यहाँ पर वनपाल वन रक्षक की बात हो रही है। जैसा कि दोस्तों पता चल रहा है काफ़ी सारे भर्तियाँ हैं जो अटकी पड़ी हुई हैं, उन सभी की फॉर्म को रीओपन होने की यहाँ पर बात चल रही है। पर अभी तक राजस्थान सरकार की तरफ से कोई भी भर्ती को जो फार्म है यहाँ पर रीओपन नहीं किया गया है। तो यहाँ पर दोस्तों इस चीज़ को सरकार को जल्द ही समझना चाहिए और सरकार को जल्द ही इसके लेकर फाइनल डिसीजन और फार्म को रीओपन कर कर जो कैंडिडेट बचे हुए थे जिनकी आयु सीमा पूरी हो चुकी थी और जो पटवारी में, रीट में, चाहे एसआई भर्ती में जो अप्लाई नहीं कर सके थे, वो जल्द से जल्द जो है अप्लाई कर लें और उनकी जो है प्रक्रिया को पूरा किया जाए। यहाँ पर दोस्तों अगर एक बात जान लीजिए अप्रैल के अंदर फॉर्म खुलती है तो आपकी अगस्त या सितंबर में एग्ज़ाम हो सकती है। अगर अगस्त में अगर नहीं खुलती है, आप सॉरी अप्रैल में अगर इसके फॉर्म की डेट नहीं खुलती है तो इस भर्ती को लंबित कर दिया जाएगा और यहाँ पर आपकी जो एग्ज़ाम है पटवारी की वो नवंबर से पहले तो यहाँ पर होने वाली नहीं है। तो इस चीज़ को राजस्थान सरकार को समझना होगा, क्योंकि दोस्तों बार बार भर्तियों पर इतनी प्रक्रिया करने के बाद कैंडिडेट इस चीज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा दुखित भी रहते हैं, क्योंकि उनकी जो कैंडिडेट सिलेबस कवर कर चुके हैं वो जल्द से चाहते हैं कि हम एग्ज़ाम दें और हमारी सिलेक्शन होए। पर राजस्थान सरकार बेरोजगार युवाओं को लेकर थोड़ा सा भी जो है राहत नहीं देती है, डेट पे डेट बढ़ाती है। राजस्थान की कोई भी भर्ती उठा के देख लीजिए, आसानी से कोई भी भर्ती यहाँ पर क्लियर नहीं होती है जब तक इसके लिए आंदोलन नहीं होता, जब तक प्रोटेस्ट नहीं होता है। और यहाँ पर अभी ई डब्ल्यू एस को छूट को लेकर एक बड़ी समस्या बन चुकी है, ए टू जेड भर्तियों पर इस चीज़ को लेकर समस्या बन चुकी है। अब देखना क्या है कि राजस्थान सरकार कब इसकी फॉर्म रीओपन करती है और कब से कैंडिडेट जो है अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर जो सूत्रों की माने जो आ रहा है तो अप्रैल के अंदर जो है आपकी फॉर्म ओपन होने की बहुत कम चांसेस है, क्योंकि सब जो सब जो परीक्षाओं की है वो जो है जो है कैलेंडर जारी किया जाएगा, उसके बाद जो है हर एक प्रक्रिया को किया जाएगा, उसके बाद जो है फॉर्म रीओपन किया जाएगा। फीस में कटौती करने को सब चीज़ को यहाँ पर देखते हुए जल्द ही अगर फैसला लेती है तो आप सभी के लिए यहाँ पर काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। पर देखते हैं लास्ट फैसला तो राजस्थान सरकार ही का रहेगा, जो रहेगा जो निर्णय आएगा वो सब सारे कैंडिडेट को मानना होगा, क्योंकि दोस्तों हमारे कहने या आपके कहने से कुछ नहीं होगा। जो ये शिक्षा मंत्री और चेयरमैन चाहेंगे मीटिंग कर कर जल्दी कराना चाहेंगे तो वो जल्दी कराना चाहेंगे, लेट कराना चाहेंगे तो 2021 के भी अंदर वो रिजल्ट जो है इसकी एग्जाम होने की यहाँ पर चांसेस कम है।
पर देखते हैं दोस्तों क्या होता है, जैसे ही कोई और अपडेट आएगा हम आप तक जरूर शेयर करेंगे। सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे चैनल study zone को, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप, जिस ग्रुप पर शेयर करें जरूर शेयर कर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।